Very good morning to all of you dear students. Law का जो हम लोग का सेशन चल रहा है, इस सेशन में आज हम लोग पढ़ेंगे the Air Prevention and Control of Pollution Rule nineteen eighty two. ये जो आप देख रहे हैं air rule, ये आपका जो है एयर एक्ट से बनकर आया और ये जो भी लॉ का हम लोग पढ़ा रहे हैं वो ugcnet का जो पेपर आपका आता था उसमें आपका M S C environmental science, B S C environmental science, P C S judiciary में बी एल एल बी के लिए और gate का जो एडवांस रिवाइज्ड सिलेबस है उसके लिए ये पूरा का पूरा पोर्शन कवर करता है। तो my self doctor Prakash Tiwari और आज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं अपना पूरा air rule. इसमें कोई भी अलग नहीं है, एक ही प्रेजेंटेशन, एक ही सेशन में सारा रूल कवर हो जा रहा है एयर का। पहले आप जानिए कि कैसे लिखा जाता है। तो आर्टिकल के साथ क्लॉज और सब क्लॉज लगते हैं, सेक्शंस के साथ सब सेक्शंस लगते हैं। एक्ट में हमेशा चैप्टर रोमन में लिखा जाता है, रूल में हमेशा चैप्टर न्यूमेरिक में लिखा जाता है, शेड्यूल्स को हमेशा ब्रैकेट में रोमन में लिखा जाता है, फॉर्म्स को हमेशा आपका रोमन में लिखा जाता है। एक्ट जो है वो लेजिस्लेचर है जो कि अप्रूव्ड होता है by the President of India. ये जान लीजिए, कोई भी एक्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पावर के अंतर्गत अप्रूवल उसका होता है। कोई भी रूल जो है वो क्या है, उसी एक्ट को फॉलो करने का, उसी एक्ट को जो है कवर करने का एक प्रोसीजर है, जैसे मेथडोलॉजी है जिसको कह लें कि उसी रूल के आधार पर। अब जैसे मान लीजिए कोई संशोधन होता है या कोई एक्ट पारित हो गया, अब एक्ट पारित होने के बाद से उसमें कुछ त्रुटियां देखने को मिली, तो वो त्रुटियों का सुधार कैसे होगा? वो त्रुटियों का सुधार ऐसे होगा कि हम उसमें संशोधन करेंगे। संविधान के संशोधन के अकॉर्डिंग जो भी हम मटेरियल को इनपुट करते हैं in case of environment, in case of air, तो उसको हम रूल में ऐड कर देते हैं। अगर हम लॉ को अगर एक किताब मान लें, लॉ एक बुक ही है, पवित्र बुक, तो एक्ट उसका चैप्टर मान लीजिए और रूल्स उसके लेसन्स मान लीजिए। अब आइए पहला स्लाइड पे, इंट्रोडक्शन पे मान लीजिए क्वेश्चन आता है air rule के बारे में लिखना है आपको। अब आपने क्या किया, आंसर में शुरू करेंगे तो पहले आप ये बनाइए, the Air Prevention Control of Pollution Rule nineteen eighty two, ऐसे ही लिखना है आपको, implemented on eighteenth November nineteen eighty two, seven chapters, sixteen sections, form की संख्या जो है इसमें नाइन है, शेड्यूल इसमें थ्री है, जी एस आर मतलब general subsidiary rule G S R seven one two E के अंतर्गत आता है, इसमें सेक्शन फिफ्टी थ्री है जो एयर एक्ट का, उसके जो आ, कहते हैं कि विस्तार के तहत इसको देखा जाता है। क्योंकि आप जब एयर एक्ट का लास्ट चैप्टर देखेंगे मिसलेनियस, उसमें लिखा हुआ है कि central government shall have power to make rule. तो किस सेक्शन के अंतर्गत लिखा है central government shall have power to make rule? वो लिखा है सेक्शन तिरेपन के अंतर्गत। अब ऐसे ही ऑब्जेक्टिव आ सकता है कि किस सेक्शन के अंतर्गत जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो रूल बनाए, तो सेक्शन तिरेपन। किस चैप्टर के अंतर्गत सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो एयर रूल बनाए, लास्ट चैप्टर, चैप्टर सेवन। अब चैप्टर का जो आज हम लोग कंसीडर कर रहे हैं पूरा का पूरा, चैप्टर वन प्रिलिमिनरी है, chapter two procedure and transaction of business है, चैप्टर थ्री अलाउंसेज है, chapter four temporary association of person है, chapter five budget of central board है, चैप्टर सिक्स एनुअल रिपोर्ट है, chapter seven accounts of the central board है। चैप्टर वन कहता है प्रिलिमिनरी। प्रिलिमिनरी में पहला है short title and commencement, as usual सब में रहता है। इस शॉर्ट टाइटल एंड कमेंसमेंट में हमने इसी को पैराग्राफ फॉर्म में लिखना है। जैसे लिखेंगे एयर एक्ट का पहला वीडियो आप देखिएगा, उसमें कैसे लिखा जाता है वो मेथड मैंने बता रखा है। तो लिखा जाएगा the air prevention control of pollution rule nineteen eighty two is implemented on eighteenth November nineteen eighty two with seven chapter, sixteen sections and nine forms, followed by या nine forms and three schedule, full stop. फिर आप आगे लिखेंगे this act जो है आपका जो एयर एक्ट के बारे में आएगा पोर्शन, तो आप लिखेंगे this rule is governed by और फॉलोड बाई और following the Air Prevention Control of Pollution Act nineteen eighty one of by G S R seven one two E of section fifty three. या आप इसको अपने वर्ड में भी लिख सकते हैं, ये तो मैं जो बता रहा हूँ वर्डिंग ये लॉ का है। अब आप इसको अपने वर्ड में भी यहाँ पे लिख सकते हैं। आपने लिखा तो आप लिखेंगे this rule is from G S R number seven one two E of section fifty three from the Air Prevention Control of Pollution Act nineteen eighty one. अब देखिए पहले वाला जो बताया वो भी कान पकड़ना है पर घुमा के, और दूसरा वाला बताया वो सीधा सीधा हिसाब किताब। तो ये सीधा सरल भाषा में मैं आपको पढ़ा रहा हूँ लॉ को, एकदम परेशान मत होंगे, जहाँ भी दिक्कत होगी पूछिएगा। हम लोग का डिपार्टमेंट का environment का पेज जो है वो FACEBOOK पे भी है, FACEBOOK पे आईडी है, यूट्यूब का चैनल आप देख ही रहे हैं, हम TWITTER पे भी हैं, INSTAGRAM पे भी हैं और TELEGRAM पे भी हैं। नीचे सारे लिंक्स दिए गए हैं, आप जहां भी चाहे फॉलो कर सकते हैं, जो भी चाहे क्यूरीज आप हमसे लॉ के अकॉर्डिंग पूछ सकते हैं।
तो ये चैप्टर वन में हमने लिखा। अब चैप्टर टू डेफिनेशन होता है। डेफिनेशन सबके सभी डेफिनेशन, जैसे आपने अभी आप देख रहे होंगे मैंने बनाया था वाटर रूल का, तो वही चीज़ आप यहाँ पे भी देख रहे होंगे। एक्ट मतलब the air prevention control of pollution act, chairman वही रहेगा, chairman of the central board. Central board laboratory मतलब कि लैबोरेटरी स्टेब्लिश्ड और recognise by the central board. Central air laboratory मतलब कि स्टेब्लिश्ड और established and specified by sub section one of section fifty one. Central government shall have power to make laboratories के बारे में जो जिक्र होता है वो यहीं पे उसमें था। अब form, form means set out in schedule one. Members मतलब member of central board including chairman, member secretariat means M S of central board, sections means sections of the acts, schedule means schedule appended in the these rules, year means financial year, यानी कि फाइनेंशियल ईयर मतलब जानते हैं फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल जो होता है वो फाइनेंशियल ईयर कहलाता है, और फर्स्ट अप्रैल जो है वो फाइनेंशियल ईयर कहलाता है। और फर्स्ट अप्रैल के दिन ही जो है मैंने अपनी पीएचडी थीसिस मेरे गाइड ने मेरी साइन की थी, फाइनेंशियल ईयर था। <laughs> तो अब आगे चलते हैं chapter two, procedure for the transaction of business of the board, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। सेक्शन थ्री इसका कहता है नोटिस ऑफ मीटिंग। तो मीटिंग की नोटिस जो है वो सेंट्रल बोर्ड की वो चेयरमैन फिक्स करता है। The notice of the meeting shall be passed by the chairman और fixed by the chairman in fifteen clear days. What is what do you mean by clear days? Fifteen clear days मतलब कि no holidays in between days. तो जैसे मान लीजिए संडे है या कोई त्यौहार पड़ गया तो उसको कंसीडर नहीं करेंगे, पूरा पंद्रह दिन का समय लेंगे, पंद्रह दिन के बाद से मीटिंग होगी। प्रिसाइडिंग ऑफिसर के बारे में कहता है सेक्शन फोर, प्रिसाइडिंग ऑफिसर के बारे में कहता है। प्रिसाइडिंग ऑफिसर क्या होता है कि वो जो मीटिंग को ऑर्गेनाइज करता है और ओवरऑल उसका डिटेल और रिकॉर्ड्स रखता है, उसको प्रिसाइडिंग ऑफिसर कहते हैं। मीटिंग में कौन कौन क्या क्या रोल अदा करेगा उसके बारे में उसके पास जानकारी होती है, तो उस अधिकारी को हम प्रिसाइडिंग ऑफिसर कहते हैं। चैप्टर टू सेक्शन फाइव कहता है all the questions to be decided by the majorities. Chairman से या वहाँ पे डिस्कस होने वाले जो जो क्वेश्चंस होंगे वो ऑलरेडी एक डिसाइड होंगे, पहले पहले से ही लोग डिसाइड करके लाएंगे, और वो डिसाइड जो रूल्स के लिए अंडर में जो भी आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं, जो भी क्यूरीज आएंगे, इनका बहुमत होना चाहिए, इनका बहुमत होना चाहिए। अगर बहुमत नहीं होगा तो वो क्वेश्चंस जो है वो इनवैलिड माने जाते हैं, वो जस्टिफाइड नहीं माने जाते हैं।
सेक्शन सिक्स कहता है कोरम। कोरम मतलब क्या होता है? इसे कहते नहीं है अरे कोरम कर दो, हैं तो कभी कभी खाना खाने का मन करता है, खाना नहीं खा रहे, अरे चलो अच्छा आज खाना नहीं खा रहे पर चलो कोरम करते हैं, थोड़ा सा मुंह जुठार लेते हैं। तो उसी तरह कोरम होता है। कोरम यहाँ पे मैंडेटरी होता है। अब कैसे? अब देखिए, पांच मेंबर चाहिए ही चाहिए एक मीटिंग को मीटिंग डिक्लेयर करने के लिए। मीटिंग की भी परिभाषा है, पांच मेंबर्स उसमें होने ही चाहिए, तब ये माना जाएगा कि वो मीटिंग है, तब वो मीटिंग शुरू होगी। उसको कहते नहीं पंचायत, पंचायत में पांच लोगों का। परपंच, परपंच एक शब्द आता है, तो परपंच क्या है? परपंच मतलब कि पांच तत्वों के बारे में डिस्कशन। अब वो पांच कोई भी एलिमेंट हो, चाहे बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ लाइफ हो, चाहे कोई भी हो, तो ये ये पंचायत यहाँ से शुरू होती है। और कोरम को भी पंचायत में ही जोड़े हैं लोग। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये थोड़ा देखिए आप, मज़ेदार चीज़ है। परपंच, परपंच में पांच लोगों की ज़रूरत होती है, पांच चीज़ों पर डिस्कस हो सकता है। पंचायत में पांच लोग रहते हैं और जो है सरपंच के द्वारा गवर्न होता है। अब देखिए यहाँ पे कोरम में भी पांच लोग मिनिमम चाहिए, मिनिमम पांच लोग होंगे तभी वो मीटिंग मीटिंग डिफाइंड होगी। इसके बाद से अगर पांच से कम हो जाते हैं तो वो मीटिंग रद्द कर दी जाती है। मिनट्स, मिनट्स क्या है? मिनट्स जो है वो मेंटेन किया जाता है। जैसे कोई मीटिंग चल रही है तो मीटिंग के दौरान कितना समय की मीटिंग चली, हर पंद्रह मिनट दस मिनट पे किस तरह की क्यूरीज उठी, इनका लेखा जोखा एक अधिकारी रखता है, तो उसको मिनट्स कहते हैं। और ये ये किसके अंडर में आता है? प्रिसाइडिंग ऑफिसर के अंतर्गत आता है। फिर जो आपका मीटिंग का जो ऑर्डर होता है उसके बारे में है कि चेयरमैन जो होता है वो मीटिंग का ऑर्डर देता है, शुरू करने का भी और उसको ख़त्म करने का भी। चेयरमैन के थ्रू शुरू होता है और चेयरमैन के ही जो है स्टेटमेंट पे ख़त्म भी होता है। ऑर्डर ऑफ the business, और इसमें एक आ रहा है आपका business to be transact at meeting. ये बिजनेस है क्या? ये बिजनेस शब्द जो है वो इस रूल में आ रहा है, जो वो ये बताता है कि कोई भी फाइनेंशियल डिसीजन मीटिंग के अंतर्गत हो रहा है, कोई भी फाइनेंशियल डिसीजन लिया जा रहा है, चाहे वो चेयरमैन के द्वारा हो चाहे एम एस के द्वारा हो, जो कि मीटिंग के बाद ब्रीफ किया गया, रिकॉर्ड में रखा गया, उसको हम बिजनेस कहते हैं।
बिजनेस में जो आपका मेंटेनिंग ऑर्डर एट मीटिंग के बाद से आप देख रहे हैं, सेक्शन नाइन कह रहा है business to be transact at the meeting. अब ऑर्डर ऑफ the business क्या है? उसी जो भी कार्य उस मीटिंग में हुआ उसके अकॉर्डिंग जो भी फाइनेंशियल डिसीजंस लिए गए, जो भी मीटिंग के डिसीजंस लिए गए, मीटिंग किसी पर्पस से होती है तो उसका भी जो भी मैटर हुआ, जैसे मान लीजिए कि गोमती पर या गंगा पर या कावेरी पर या कोई भी यमुना पर किसी भी, भी रिवर को लेकर कोई डिस्कशन हुआ एक मीटिंग में, तो उस मीटिंग का पूरा लेखा जोखा प्लस उस मीटिंग में जो निष्कर्ष निकला वो उस मीटिंग का बिजनेस कहलाएगा। अगर कोई फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन भी की बात होती है तो भी वो बिजनेस में ही आता है। तो वो रूल आपका नाइन और टेन के अंतर्गत आएगा और फॉलोड बाय रूल का जो आपका सबसेक्शन सॉरी सेक्शन है इलेवन, उसको उसका sub section one of section eleven के अंतर्गत इसको मेंशन करना है। अब इसको एग्जाम्पल के तौर पे देखें, जैसे मान लीजिए कि हमने कहा कि हमारे डिपार्टमेंट में एक मीटिंग रखी जाए, ठीक है। तो अब मीटिंग रखने जाएगी, एज एन चेयरमैन मैंने बोल दिया। अब इस मीटिंग में जो क्वेश्चंस उठेंगे वो क्वेश्चंस जो है वो मालूम होने चाहिए चेयरमैन को, ठीक है। ये और मैंने एक प्रिसाइडिंग ऑफिसर की नियुक्ति कर दी, जैसे एक टीचर को नियुक्त कर दिया कि भाई आप चेक करो कि सब लोग डायरी वायरी लेकर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, फिर जो क्वेश्चंस हैं वो क्या क्या हैं, किस मैटर पे किस मुद्दे पे चर्चा होनी है, ठीक है। उसके बाद से जो कोरम है पांच मेंबर का वो कंप्लीट हो रहा है कि नहीं, फिर मिनट्स कौन रख रहा है, मिनट्स मतलब कि हर उस पर उठी हुई क्वेश्चंस की जो भी गाइडलाइंस या कोई जारी कर रहे हैं तो उसका लेखा जोखा वो मिनट्स में आएगा, तो मिनट्स की रिकॉर्डिंग कौन कर रहा है, ठीक है। अब इसके बाद से उसमें जो भी मुद्दों पे चर्चा हुई बिजनेस को लेकर, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को लेकर, तो वो सारा रिकॉर्ड, वो सारा ऑर्डर कैसे लिखा और रखा जाएगा वो ही सब सेक्शन जो है इसमें लिखा है वन ऑफ सेक्शन इलेवन में मेंशन्ड होता है। तो यदि आप बीएससी के हैं तो आप इसको सिर्फ पॉइंट्स में लिख दीजिए, और अगर आप एमएससी में हैं तो जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ उसके आगे आप उसको लिख सकते हैं। फिर चैप्टर थ्री आता है अलाउंसेस का। अलाउंसेस भी ठीक जो वाटर रूल है उसी की तरह पे है। अगर आप दिल्ली के हैं तो आपका अलाउंस अलग है, अगर आप दिल्ली से बाहर के हैं और आप दिल्ली में आकर जो है गवर्नमेंट की मदद कर रहे हैं, गवर्नमेंट को आप ने आपको नियुक्त किया है, तो उसके लिए आपको जो है ग्रेड वन ऑफिसर का जो भी अलाउंसेस है वो सब पेड होता है। चैप्टर फोर कहता है temporary association of the person with the central board. Section thirteen में कोई भी पर्सन सेंट्रल बोर्ड से एसोसिएट होगा, कोई भी पर्सन सेंट्रल बोर्ड से एसोसिएट होगा तो वो मीटिंग में भी पार्टिसिपेट करेगा। बोर्ड के पास ये पावर है कि वो मीटिंग में भी उसको इनवाइट कर सकता है, पर ये मैंडेटरी नहीं, ध्यान रखिएगा, ये मैंडेटरी नहीं है बोर्ड के लिए, मैंडेटरी नहीं कि जो किसी को आपने नियुक्त किया उसको अभी अपॉइंट कर लीजिए, मीटिंग में कॉल कर लीजिए, नहीं नहीं, ये ज़रूरी नहीं है। फिर सेक्शन फोर्टीन कहता है fee and allowances to be paid to such temporary association person. अब जो फी एंड अलाउंसेस जो भी उसका पेड होगा वो एक टेम्पोररी एसोसिएशन में, वो सरकार के द्वारा निर्धारित मिनिमम वेतनमान के अंतर्गत आता है। इसके बाद से चैप्टर फाइव है budget of the central board. देखिए लॉ में जो है, जब रूल आप लिख रहे हैं तो मैं फिर बता रहा हूँ, रूल में बहुत बेसिक चीज़ों को ध्यान रखिएगा। पहला बेसिक है कि पर्टिकुलर सेक्शन में पर्टिकुलर फॉर्म होगा और पर्टिकुलर फॉर्म के लिए पर्टिकुलर शेड्यूल होगा। फिर बता रहा हूँ, इसको नोट कर लीजिए, हर चैप्टर में एक सेक्शन और उस सेक्शन में लिखा हो गया फॉर्म उसी चैप्टर और उसी सेक्शन के लिए होगा। उस चैप्टर में मेंशन शेड्यूल उसी सेक्शन, उसी चैप्टर, उसी फॉर्म के लिए इंक्लूड होगा। आप अगर कोई फॉर्म या शेड्यूल की संख्या ऊपर नीचे करते हैं तो आपने उसको गलत कर दिया। चैप्टर फाइव कहता है budget of the central board. Section fifteen form of budget estimate, जो भी आपका सेक्शन थर्टी फोर में जिक्र हुआ था एयर एक्ट के, उसी को यहाँ पे लिखा गया है कि कोई भी बजट का एस्टीमेट जो भी बनेगा, जो भी बजट का एस्टीमेट होगा, वो estimate form one, two, three and four के अंतर्गत गवर्नमेंट को प्रोवाइड कराया जाएगा विथ शेड्यूल वन। अब मान लीजिए कि जैसे गवर्नमेंट कहती है कि आपको अपना बजट का डिटेल दीजिए, बजट मतलब आय व्यय का लेखा जोखा बजट कहलाता है। तो बजट को जो है आपको जब देना है, बोर्ड को देना है, जैसे मान लीजिए आप चेयरमैन ऑफ the board हैं तो आपको बजट देना है, गवर्नमेंट ने आपसे क्यूरी कर लिया, तो आप बजट जो भी एस्टीमेट देंगे वो form one, two, three and four के अंतर्गत देंगे of schedule one. Remember this, schedule one, not schedule two. अगर आप यहाँ शेड्यूल टू लिख देंगे तो गड़बड़ हो जाएगा।
फिर इसके बाद से सेक्शन जो है आपका फिफ्टीन का सब सेक्शन थर्टीन को भी देखिए। Budget shall as far may be based on the account head specified in schedule three. Schedule three enclose नहीं होगा, पर स्पेसिफिकेशन वहाँ से लेंगे। फॉर्म कैसे भरा जाए उसको भरने का भी एक तरीका है, वो शेड्यूल टू में दिया हुआ है, और उसी शेड्यूल टू के अकॉर्डिंग ये फॉर्म्स भरे जाएंगे और शेड्यूल वन को इंक्लोज करके वहाँ भेज दिया जाएगा। ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं उसको करना है। यहाँ पर ध्यान रखिए, जो भी रिपोर्ट्स हैं वो सारी की सारी ट्रिप्लिकेट कॉपी में जाएगी। एक copy central board state board को देगा। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट बोर्ड से सेंट्रल बोर्ड से कहा कि भाई तुम रिपोर्ट दो एनुअल आपका जो बजट एस्टिमेट है, तो अब वो फॉर्म भरेगा one two three four five sorry one two three four of schedule one भर दिया। अब ये फॉर्म भरने का तरीका उसने देखा शेड्यूल टू से, ठीक, ओके। अब आगे चलते हैं। अब वो क्या करेगा, ट्रिप्लिकेट कॉपी बनाएगा। अब फॉर्म वन की तीन कॉपी, टू की तीन कॉपी, थ्री की तीन कॉपी, फोर की तीन तीन कॉपी और शेड्यूल वन की तीन कॉपी लगाएगा, और एक सेट स्टेट बोर्ड को, एक सेट सेंट्रल गवर्नमेंट को भेजेगा। अब सेंट्रल गवर्नमेंट के जुरिडिक्शन में आता है कि वो both the house of the parliament उसको प्रस्तुत करे। यही चीज़ अगर स्टेट गवर्नमेंट स्टेट बोर्ड से कहता है तो स्टेट बोर्ड एक ट्रिप्लिकेट कॉपी बनाएगा सेट, एक सेट सेंट्रल बोर्ड को भेज देगा, एक सेट अपने गवर्नमेंट को भेज देगा स्टेट के। अब स्टेट गवर्नमेंट का ये अथॉरिटी आता है कि वो उसको बोथ the जो आपका स्टेट का लेजिस्लेटिव असेंबली है उसमें उसको सारी कॉपियों को प्रस्तुत करे। ठीक है, इसके बाद से चैप्टर सिक्स है annual report of the central board. Forms जो भी हैं इसके, उसमें साफ साफ मेंशन है कि section sixteen form of the annual report under section thirty five. ये थर्टी फाइव जो मैं लिख रहा हूं ना, ये आपका एयर एक्ट से है, एयर एक्ट से है, ध्यान रखिएगा। ऊपर थर्टी फोर जो लिखा वो एयर एक्ट से है, कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि सर तो बता रहे हैं कि इसमें सेवनटीन ही सेक्शन है और थर्टी फोर लिखे बैठे हैं, तो नहीं, मैं गलत नहीं लिखा हूँ, ये एक्ट से है, क्योंकि एक्ट से जो है एक्ट को गवर्न करने का तरीका ही रूल है। तो सेक्शन सिक्सटीन क्या कहता है कि आपका एनुअल रिपोर्ट जो होगा वो फुल्ली डॉक्यूमेंटेड प्रस्तुत किया जाएगा पंद्रह मई को हर साल। वाटर में ये अक्टूबर में है, ध्यान रखिएगा, यही क्वेश्चन उठते हैं कब प्रस्तुत किया जाएगा। अब आप पढ़े होंगे तो आपको मालूम होगा कि आप भाई एयर रूल है तो पंद्रह मई और वाटर रूल है तो पंद्रह अक्टूबर, और किस शेड्यूल के अंदर आ जाता है थ्री के, ठीक है।
थ्री के। फिर चैप्टर सेवेंथ आता है account of the central board. Chapter seven का सेक्शन सेवनटीन कहता है फॉर्म्स ऑफ एनुअल स्टेटमेंट जो भी होगा वो सबमिट होगा फॉर्म फाइव, सिक्स, सेवन, एट और नाइन के अंतर्गत। अब ये जान लीजिए कि आप एक सबसे ज़रूरी महत्वपूर्ण काम, आप इसको गांठ बांध लीजिए, आप कभी भी अपने कॉपी में form five, T O two, form nine नहीं लिखेंगे। अगर आप लिखते हैं तो वो गलत इंप्रेशन होता है और नंबर्स कटते हैं। पूरा आप लिखिए form five comma six comma seven comma eight comma eight and nine, ठीक है। इसमें आपको कोई भी क्यूरी हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमसे ज़रूर पूछिएगा। Thank you very much for patience hearing. Kindly like subscribe our channel. और ये जो चैनल आपका है ये ugcnet के पेपर को environment साइंस के कवर कर रहा है, ये gate का एडवांस सिलेबस जो आया है उसका जो लॉ का पोर्शन है उसको कवर कर रहा है, और आपका M S C B S C environmental science को कवर कर रहा है, आपका एल एल बी को कवर कर रहा है, ठीक है। कोई भी क्यूरी हो आप नीचे पूछ सकते हैं, सारा डिस्क्रिप्शन नीचे आपके मेंशन रहेगा।